लो फ्रेंट दूस्ट दूस्वांगेताब का हमारे शेयर पाप के फेवरे सीरियल ये रिष्टा क्या कहलाता है में आने वाला है लीप चीहां दूस्तू रनवीर की हो जाए की मौत और उसके बाद कार्तिक और सीरत की जिन्दगी नए शिरे से शुरू होगी रनवीर सीरत से कहभी देता है कि अगर मुझे कुछ हो जाता है तो तुम दूसरे शाधी कल लेना जैसे अंकल आटी ने की है सीरत ये सुनका शोग बजाती है लेकिन इसके पीछे का raison वो समझने पाती है गुसा होती है लेकिन किस्मत को शायद यही मन्जूर है सीरत और रनवीर का अलग हो जाना तो परी सीरत से रनवीर को एक मोट छीन ले जाएगी और अब कार्ति को सीरत की जिन्दी की नए शिरुआत देखने को मिलेगी वो भी एक लीप के बाजी हैं दोस्तों लीप के बाद कार्ति को सीरत साथ में जिन्दगी बिताते में नजर आएंगे और अक्षू और कायरव की जिम्मेदारे सीरत उठाते नजर आएगी तो कार्ति के सीरत तो पहले ही प्यार करते थी लेकिन इनकी कहानी इतने मोड़ खाकर साथ में गुज़ेगी ये किसी ने सूचा भी नहीं था तो रनवीर का अंत ही कार्ति को और सीरत को हमेज़ा के लिए एक कर देगा और शौ में कुछ महीने का लीप दिखाया जाएगा जहापर अक्षू भी थोड़ी बड़ी हो जाएगी और वो सीरत को ममा कहकर पुकार रहेगी और यहीं से एक नया प्रोमो चारी किया जाएगा जल देखने हैं प्रोमो चारी को मिलेगा जो कि कुछ महीने बाद के लीप के बाद का दिखाया जाएगा जहापर सीरत कार्ति की वाइफ बन चुकी होगी और अक्षू और कार्थ दोनों ही उसे ममा कहकर पुकार रहे होंगे वों कार्ति को सीरत अपने बच्चों की इसे होगी नई शिरुआत तो दोस्तों आने वारा है कुछ लीप सियों में और उसमें एक नई शिरुआत ये रिस्ता क्या के लादा की देखने को मिलेगी जो जितना भी हाई वोल्टेज ड्रामा भी देखने को मिल रहा था वो सबका दी एंड हो जाएगा और कार्ति को सी शिरुआत होगी यानि कि नायरा लोटकर नहीं आने वाली है सीरत ही नायरा की जगले लेगी फैंस जो इंतजार करते नायरा का अब नायरा आपको नजर नहीं आने वाली है क्यों अब शो में सीरत ही नायरा बनकर आपको दिखाई देगी